क्या वो नक्सलवादी बनेगा? क्या वो बंदूक उठाएगा और नेता लोगों को गोली मारेगा? यही होगा। नहीं है, ये विडंबना है, क्योंकि ओबीसी के भी लोग आना चाहिए था, एससी के लोग भी आना चाहिए था, सिर्फ यहाँ एसटी लोग हैं। चालीस niyojan niti सिर्फ आदिवासियों का ही नहीं है, ये सभी वर्गों के, सभी धर्मों के लिए, लोगों के लिए ही है।
जोहार नमस्कार। अभी हम मौजूद हैं दुमका के फूलो झानो चौक में और यहाँ ऐतिहासिक रहता है। जब भी आंदोलन कुछ होता है या रैली होती है या जाम होता है, ये इस जगह ऐतिहासिक रहता है santhalpargana में। हमारे साथ मौजूद है दादा। एक क्वेश्चन है, फर्स्ट पहला क्वेश्चन है। हाँ, आज अभी कल हम देखे न्यूज़ में जेएम का कोई नेता है, वो बोल रहे हैं कि ये सब जितना आंदोलन कर रहे हैं सब युवा बीजेपी का आदमी है। क्या बीजेपी का आदमी है?
नहीं नहीं, बिल्कुल, ये बिल्कुल गलत है। यहाँ कोई राजनीतिक दल की बात नहीं हो रही है। यहाँ सबसे पहले आप राजनीति से ऊपर उठ के आइए ना। आप, आप हम लोग माटी के नेता हैं। सबसे पहले आप माटी के, आप जनता हैं, माटी से जुड़े हुए हैं हम लोग। पहले माटी के हित के बारे में सोचेंगे। पार्टी तो बाद में आता है जी, पार्टी तो आज है कल नहीं है, लेकिन माटी जन्म से लेकर, जन्म से लेकर मरण तक काम देगा। माटी, माटी से बढ़कर दुनिया में कुछ नहीं है।
तो जैसे कि कल से आप लोग धूप में तप रहे हैं, आज भी धूप में तप, रात भर भी जगे हैं, तो अभी क्या मतलब क्या क्या मतलब फैसला हुआ, कुछ फैसला हुआ आप?
बिल्कुल बिल्कुल जी। देखिए, फैसला तो अभी जो हम लोग धरना जो दे रहे हैं, ग्यारह, दस जून और ग्यारह जून, दो दिवसीय ये जो संपूर्ण झारखण्ड बंद का जो हम लोग ने ऐलान किया है, आह्वान किया है, ये जनता के हित के लिए किया है। ये अपने लिए हम लोग नहीं कर रहे हैं, ये आपके बाल बच्चा के लिए भी हम लोग कर रहे हैं। और सिर्फ आदिवासी के लिए नहीं हो रहा है, ये सभी धर्मों के लोग, सभी जाति के लोगों के लिए हो रहा है। क्योंकि आने वाला बच्चा, आपके बच्चा भी पढ़ाई कर रहे हैं, उसको भी नौकरी करने का हक है, अधिकार है। अगर उसको हक, अधिकार और वन-, हक से वंचित कर दिया जाए, उसको अगर रो-, रोजगार नहीं मिले, नौकरी नहीं मिले, तो वो क्या करेगा? क्या वो नक्सलवादी बनेगा? क्या वो बंदूक उठाएगा और नेता लोगों को गोली मारेगा? यही होगा, यही ना होगा, और क्या होगा?
जैसे कि अभी आप बोले कि सभी समुदाय के jharkhand के जितने भी सभी के लिए, तो अभी यहाँ तक खासकर santhalpargana की दुमका में देखें सिर्फ आदिवासी ही आगे आ रहे हैं और, और नेता सब कहाँ गए?
हम्म, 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 हम्म।
ओबीसी का हुआ और सब समुदाय का।
हाँ, और भी समुदाय के लोग तो नहीं हैं, ये विडंबना है, क्योंकि ओबीसी के भी लोग आना चाहिए था, एससी के लोग भी आना चाहिए था, सिर्फ यहाँ एसटी लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, अनुसूचित, अनुसूचित जनजाति के लोग हैं।
लगातार वही आदिवासी का चेहरा दिखाई दे रहा है।
क्योंकि यहाँ जो है santhalpargana क्या है, santhalpargana आदिवासी बहुल क्षेत्र है। सबसे ज़्यादा संख्या हम लोग आदिवासियों का ही है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या। लेकिन साठ चालीस niyojan niti सिर्फ आदिवासियों का ही नहीं है, ये सभी वर्गों के, सभी धर्मों के लिए, लोगों के लिए ही है। लेकिन ये लोगों की मानसिकता है कि ये लोग खुल के, खुल के समर्थन नहीं दे रहे हैं। अगर आज खुल के समर्थन देते, गांव-गांव से उठ के लोग आते, चाहे वो बूढ़े लोग हों, चाहे वो महिला हो, चाहे वो बच्चा हो, सबको आना चाहिए था। लेकिन यहाँ कोई नहीं है, सिर्फ यहाँ छात्र संगठन के लोग ही हैं। ये विडंबना है।
यही तो दुख है, यही बात का तो रोना आ रही इसी का फ़ायदा लोग, नेता लोग उठाते हैं, चाहे वो सत्ता पक्ष हो, चाहे वो विपक्ष हो, इसी का फ़ायदा उठाते हैं। क्योंकि वो लोग हम लोग की कमजोरी को पकड़ चुके हैं कि लोग के अंदर में क्या कमजोरी है। अगर हम लोग एकजुट हो जाएं तो क्या हम लोग क्या हेमंत सोरेन को हिलाने का औकात नहीं रखते हैं? बिल्कुल उसको हिलाने का औकात रखते हैं। अगर आपको कुर्सी में हम लोगों ने बैठाया है तो आपको कुर्सी से निकालने का भी हम लोग औकात रखते हैं। इसीलिए आप इस चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ, आप चेत जाएं और जल्द से जल्द चार चालीस का जो नियोजन नीति है, ये गलत नियोजन नीति है, ये काला कानून है, इसको कृपया करके इसको हटा दें और ठोस नियोजन नीति लागू करें, ताकि यहाँ के बेरोजगार, यहाँ के शिक्षित बेरोजगार जो हैं, जो कि भटक रहे हैं रोड में, उन लोग को नौकरी मिले, सरकारी नौकरी मिले, वो भी बी डी ओ सी ओ बने, वो भी मजिस्ट्रेट बने, वो भी डीएसपी बने, वो भी I S I P S बने।
फिर कभी आंदोलन करने का मौका ना दे।
हाँ मौका ना मिले।
धन्यवाद दा बात करने।